तो आएए दोस्तों इस वीडियो में हम देखते हैं बेसिकली यहां जो हम देखने वाले हैं वो हम देखेंगे कि armature reaction जो होता है और वो भी precisely DC machines में जो armature reaction होता है उसकी वज़े से जो field flux में disturbance हुआ है और magnetic neutral axis में shift आया है इस shift की वज़े से हमारा जो commutation process है उसमें दिक्कत आने लग जाती है carbon brushes पर sparking होती है commutator segment में दिक्कत हो सकती है problems हो सकती है तो उन से बचने के लिए हम क्या करते हैं हमारे carbon brushes को shift करते हैं M&A के direction में M&A का है magnetic neutral axis तो theoretically तो हम जानते हैं कि इसे कैसे करते हैं मैं आपको भी थोड़ी सी इस वीडियो में भी बताऊंगा base बनाने के लिए पर practically इसे कैसे किया जाए और theory और practical एक जैसी कैसे है जो की होती है अभी मैंने आपको का तो वो कैसे है यह हम आज इस वीडियो में देखेंगे तो आई आगे बढ़ते हैं तो दोस्तों यह देखिए यहाँ पर हमने एक दो पोल की DC मशीन कंसिडर करी है जिसमें एक north रहेगा एक south रहेगा और d-axis के direction में flux रहेगा और यह red color से जो हमने दिखा रहेखिए यह हमारी क्या है फिल्ड वाइंडिंग है तो यह देखिए दोस्तों यह cursor जो मूँ कर रहा है north pole से south pole की तरफ और यह इस direction में हमारी flux रहेगी यह d-axis हो जाएगी ठीक है ना और यह हमने rotor एक दिखाया है क्योंकि जैसा हमें पता है कि DC machines में जो rotor होता है वह ही armature होता है क्योंकि torque produce भी उसी पर ही हो रहा है और EMF भी उसी पर ही produce होगा ठीक है तो इसे ही हम armature बोलेंगे पूरे आगे वीडियो में तो यह हमारा दो pole की machine हो गई और उसमें यह armature हो गई तो अब इसमें पहले हम देखते हैं कि geometric neutral axis क्या होती है तो दोस्तों यह देखिए आप geometric neutral axis geometric neutral axis मतलब GNA यह क्या बताती है हमें यह geometrically neutral point बताती है क्योंकि हमने दो pole की machine मान रखी है तो एक axis है चार pole की अगर machine मानते हैं तो दो axis आ जाती है बेसिकली GNA का मकसद यह है यह हमें geometric neutral point बताती है machine का कि इस axis के about जब हम देखेंगे machine को तो वो symmetrical दिखेंगी ठीक है न जैसा कि आप देख पा रहे हैं दो पार दिख रहे है यहाँ पर बाप देखिए कि हमने armature winding भी शोगर दी है करेंट के directions भी हमने mark करें हुए यह current के direction यह बता रहे है कि अगर generator का rotation जो हमने दिखा रहा है clockwise direction में होता तो इस तरह से armature winding में यह armature के conductors में current का direction होता इस dx के direction की flux के लिए ठीक है और अगर यह machine motor की तरफ वर्क कर रही होती यानि कि जो मोटर का अपने direction दिखा रखा है generator के opposite यानि anticlockwise तो भी यह direction होता conductors में आप समझ गे होंगे मैं क्या कहना चारहूं कि armature winding में हमने direction constant मान लिया है और हमने motor और generator दोनों का expected direction of rotation बता दिया है तो same current direction के लिए किसमे armature winding में same current direction के लिए generator का clockwise rotation होगा motor का anticlockwise rotation होगा किस condition के लिए जब d axis के direction में flux है ठीक है न तो आईए इनकी एक एक करके flux consider करते हैं यहाँ देखिए अपने field flux को consider किया हुए कहने का मतलब क्या है कि अभी जो हमने situation देख रहे है उसमें field winding भी है armature winding भी field winding में भी current flow हो रहा है यह देखिए हमने दिखा रहे है और armature winding में भी current show कर रहे है पर हम consider कर रहे है अभी सिर्फ field flux winding या field winding को consider कर रहे है सिर्फ field flux consider कर रहे है ठीक है armature winding consider नहीं कर रहे है तो आप देख सकते हैं कि सिर्फ अगर field flux consider करी जाए या field winding consider करी जाए तो जो field की वज़े से flux बन रही है वो दोनों पॉल में half half equal distribute दिख रही है और बनेगी भी जई क्योंकि अभी कोई से disturb करने माला नहीं है तो upper half हो चाहे lower half हो जो हमारी ये field flux है जिसको हम फाई आर से denote कर रहे है ये दोनों में बराबर बनेगी ठीक है तो अगर मैं सिर्फ field flux को consider करूँ तो हम देख सकते हैं क्या कि d axis की तरफ ही हमारा सारा field flux है ठीक है और q axis की तरफ जो हमारा magnetic field intensity या magnetic field है b वो 0 है तो हम ये कह सकते हैं कि हमारी magnetic neutral axis भी वही होगी जहां geometric neutral axis है ठीक है अब इसके लावा आप देख सकते हैं कि हमने diagram में दिखा रखा है brushes q axis पर वैसे मैं आपको एक बात बताने चाहूँआ machines में आपने पढ़ा भी होगा कि q axis पर जो हमारे armature के conductors हैं वो commutation से गुजरते हैं यानि इसी axis पर conductors में d axis पर रखे जाते हैं टूपल के लिए मैं बात करूँ तो पर क्योंकि जो उनका short circuit है वो q axis पर हो रहा है तो brushes को q axis पर show कर रहे हैं हम यहाँ पर ठीक है ना चनल यह आपने यह देखा होगा यह basic machine का concept है ठीक है तो gna और mna क्योंकि coincide कर रही है तो वह ही हमारे carbon brushes है और यह देखिए हमारा armature flux हम show कर रहे हैं इसमें इसमें अपनने सिर्फ armature winding के conductors को या सिर्फ armature winding को consider किया है और उनकी वज़े से flux देख रहे हैं ठीक है तो एक बार मैं आपको पहले थोड़ा सा animation दिखाता हूँ कि कैसे यह armature flux rotating बनती है और किस तरीके से यह effect करती है यह देखिए दोनों तरफ के जो conductors है armature के हैं उनकी वज़े से armature flux बन रही है rotating अब अगर सिर्फ armature flux को consider किया जाए तो आप देख सकते हैं कि armature region में जो हमारी armature flux है वो सिर्फ और सिर्फ Q axis के along है बाकी अगर polar region में आप देखेंगे जहां poles हैं तो वहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक दूसरे को cancel out कर रही है ठीक है तो net जो armature flux armature region में मान सकते हैं वो का मान सकते हैं Q axis के along और D axis के along जो है armature flux का effect जीरो होगा approximately तो अगर हम दोनों को एक साथ consider करें filled flux और armature flux को तो आप देख सकते हैं कि यह एक दूसरे के quadrature में 90 degree angle है तो यानि जहर सी बात है कि armature region में यह field flux को distort कर देगी तो देखिए इस figure में आप देख पा रहे होंगे कि जो हमारा armature flux है वो हमारी filled flux को disturb कैसे करेगा तो मैं आपको बताता हूँ देखिए जो यह upper half है north pole का यहां armature flux upper half है जो filled flux को उसको बढ़ाएगी magnetize करेगी तो यहां पर अपन के सामने के आ रहा है magnetizing armature reaction ठीक इसी तरह इस south pole का जो lower half है यहां पर जो armature flux है यह इस filled flux को बढ़ाएगी support कर रही है ना same direction में तो यहां भी magnetizing है और यहां देखिए north pole के lower half में यह oppose कर रही है armature flux filled flux को ठीक इसी तरह से south pole के upper half में armature flux filled flux को oppose कर रही है तो यहां घटा देगी तो यह demagnetizing armature reaction हो गया और जो हमारा armature region है यह वाला यह armature region में जो हमारा armature flux है वो quadrature में हमारे filled flux के तो यह इसको distort कर देगी एक कुछ angle पर तो कुल मिलागे है हमारे पास तीन type का हमारा armature reaction हो गया magnetizing हादे पोल में demagnetizing हादे पोल में और cross magnetizing armature region में तो यहां देखिए आप यह magnetizing वाला reason है magnetizing armature reaction यह देखिए ठीक है ना तो जो हमारे काम का है यहां पर समझने के लिए वो है cross magnetizing और इसमें आप यह समझ सकते हैं कि अगर d axis के alongi flux होती तो हमारा जो gna है जो की perpendicular है वह हमारा mna होता पर क्योंकि अभी flux distort हो गई distorted field flux के perpendicular वाला reason हो जाएगा क्योंकि वह reason होगा न जहां magnetic flux 0 है तो armature reaction का effect क्या हुआ कि यह field flux जो distort हो गई armature flux की वज़े से उसकी वज़े से हमारी magnetic neutral axis shift हो जाती है generator की direction में या motor की opposite direction में machine जैसे भी काम कर रही generator या motor उसके according हमारी MN shift हो जाती है ठीक है तोड़ा और clear आप यह image देखिए मैंने standard text book से लिए कितने सफाई से अपनको दिखाया हुआ है node से south field flux जा रही है number one figure में number two में सिर्फ armature windings दिखाई है जिनकी वज़े से armature flux दिखाई है और number three वाले figure में देखिए आप क्या disturbance का pattern है वो हमें दिखा रखा है ठीक है ना इसमें देखिए आप clearly हमें बता रखा है axis है magnetic neutral axis वो shift हो गई है और आप देख सकते हैं कि यह rotation के ultra direction में shift हो यह तो जहर सी बात है कि यह जो हमें figure दिखा रखा है यह motor का होगा ठीक है ना क्योंकि motor के rotation के opposite direction में MNA shift होती है तो यहां से हमें यह clear हो गया कि अगर हमें commutation healthier चाहिए तो हमें carbon brushes को shift करना पड़ेगा देखिए आप पहले क्योंकि MNA और GNA coincide कर रही थी तो GNA पर carbon brushes रखे हुए थे machine हमने चलाई मान लीजी ऐसे generator चलाई जिसा कि figure में बता रखा है तो armature reaction की वज़ेसे MNA shift हो जाएगी और हमें पता है कि जहां MNA है वहां flux का effect negligible है तो commutation भी उसी point वर होना चीए तो carbon brushes भी हमें shift करने पड़ेगे MNA वाली position की तरफ ठीक है ना तो generator की direction में MNA shift होईगी तो अपने shift कर दिया अब यह तो क्या पूरी theory है यह तो पूरी theoretical बात हो गई practically हम इसे कैसे करेंगे और theory और practical में क्या अंतर है या नहीं है वो अपन को देखना है तो यह देखिए आप practical figure में आप लोगे सामने लेके आया हूँ यहाँ पर आप देख सकते हैं clearly commutator दिख रहा है हमें और उसके उपर carbon brushes है यह carbon brushes एक circular disc जैसा आपको दिख रहा होगा जिस पर carbon brushes का holder fix है देखिए आप कितनी सफाई से हमें commutator segment भी दिख रहा है और उनके बीचे माई का insulation भी दिख रहा है ठीक है यह हमारा carbon brush हो गया graphite जो की commutator से touch हो रख है और वो एक aluminum holder में है carbon brush holder और यह aluminum case जो है यह इस disc के साथ जुड़ा हुआ है अब आपको हो सकता है लग रहा हो कि यह disc फिर अपनी motor से जुड़ी हुई है तो जो EMF commutator पे होगा वही उसके carbon brush पे होगा वही holder पे होगा और वही इस disc पे होगा और वो motor में भी चल जाएगा तो short circuit हो जाएगी तो carbon brushes और उसके holder को यह machine की body से insulated रखने के लिए यह disc जो बनाए जाती है dielectric material है, insulating material है इस disc का ठीक है रखना भी चाहिए था क्योंकि अगर नए रखते हैं तो फूरी motor short circuit हो जाती ठीक है ना तो अब आप देखिए यह disc जो है total 3 nut bolts पे यह fix है और हम क्या कर सकते हैं हम इन nut bolts को loose करके इस disc को rotate कर सकते हैं, गुमा सकते हैं हाँ, और एक यह और देखिए आप कि यह पूरा जो system है यह पीछे यह silver color का जो थोड़ा सा चमक रहा है, यह bearing है जो कि motor body में fix है यह bearing fix करने की position है shaft, shaft के ओपर commutator commutator के बाद shaft के ओपर पूरा rotor यह पूरा assembly है इस figure पर आते हैं अपनों आपस इसमें देखिए आप, अब अगर हम machine को run कर रहे हैं और मान लिज़े generator की तरह run कर रहे है और इसमें full load पर अगर हमारा generator चल रहा है और armature reaction है, उसकी वज़े से carbon brushes पर sparking हो रही है या chattering का हमें sound सुना ही दे रहा है तो अपन क्या करेंगे अपन इन brushes को shift करेंगे, तो वो shift करने का तरीका क्या है, क्योंकि insulated disc है इन दोनों nut bolts और एक नीचे जो तीसरा nut bolt है, इनको loose करेंगे थोड़ा सा और जब generator चल रहा है तो जिस direction में rotor गूम रहा है उसी direction में इस disc को गूमाएंगे दीरे दीरे, एकदम चलते हुए में यह करना पड़ेगा, और जहां जिस position पर जिस position पर हमारा यह sparking कम हो जाए और वो chattering sound कम हो जाए, उस position पर लागर इसको रोक देंगे, हमारी machine को बंद करेंगे और nut bolts को वापस स्टाइट कर देंगे, तो यह position हमारी कौन सी हो गई जाएड सी बात है, यह position वो होगी जिस पर नहीं MN shift हो गई है, ठीक है न basically हमने क्या किया हमें पता नहीं MN कि तर है, हमें पता नहीं GN कि तर है, पर हमने क्या किया उस disc को गुमाया और जहां पर sparking खतब होई, हमने वापर हमारे brushes को रोक बिया तो चैट सी बात है, वो उसी जगह पर पहुंच गए होंगे, जहां पर commutation healthy होना है या जहां पर conductors में EMF नहीं बन रहा है during commutation ठीक है न, तो यह देखिए जो theory में है, ठीक वैसा हमने practical में किया है brushes को shift करना है कैसे करना है, ऐसे करना है कितना easy सा अपना arrangement है तो दोस्तों, अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया तो like करिएगा, और subscribe करना मत भूलिएगा, और bell icon को जरूर press करिएगा, ताकि इसी तरह के और वीडियो हम आप तक पहुचाते रहे हैं, क्योंकि theory और practical ज़्यादा अलग नहीं है और इनमें relation दिखाना, इनको समझने के लिए, theory को समझने के लिए practical समझना बहुत जरूरी है, तो subscribe करना मत भूलिएगा, और अपने दोस्तों के साथ share जरूर करिएगा, घ्यान बाटने से बढ़ता है, ठीक है तो देखते रहे हैं, सीखते रहे हैं, only at iDeserve Academy